रुधिर कैंसर अथवा ब्लड कैंसर अथवा इसे ही ल्यूकीमिया के नाम से पूछा जाता है, ल्यूकीमिया के नाम से। तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा वीडियो लास्ट तक देखिए। चलिए शुरू करते हैं। तो जब शरीर में व्हाइट ब्लड सेल्स अथवा डब्ल्यूबीसी या श्वेत रक्त कणिकाओं की संख्या असामान्य रूप से बढ़ती है तो उसे ही ब्लड कैंसर कहा जाता है। ब्लड कैंसर को ल्यूकेमिया भी कहते हैं, अभी मैंने आपको बताया था। कहने का मतलब यह है कि ये ल्यूकेमिया रुधिर का कैंसर होता है। जो ल्यूकेमिया है ये क्या होता है? रुधिर का कैंसर होता है, जिसमें जो श्वेत रुधिर कणिकाएं होती हैं, जो डब्ल्यूबीसी होती हैं, इनकी संख्या सामान्य से अधिक हो जाती है, जितनी सामान्य रूप से होती है उससे अधिक हो जाती है। और ब्लड कैंसर में व्हाइट ब्लड सेल्स की जो मात्रा होती है, श्वेत रक्त कणिकाओं की जो मात्रा होती है, वो रेड ब्लड सेल्स की तुलना में काफी ज्यादा हो जाती है। और ल्यूकेमिया ब्लड कैंसर का प्राथमिक और प्रमुख प्रकार होता है। ल्यूकेमिया क्या है? ब्लड कैंसर का प्राथमिक और प्रमुख प्रकार होता है। अब जानते हैं ब्लड कैंसर के कारण, यानी कौन-कौन से कारण होते हैं, कौन-कौन से causes हैं ब्लड कैंसर होने के, ये ल्यूकीमिया होने के। तो पहला है ल्यूकेमिया का पारिवारिक इतिहास। अगर आपके परिवार में पहले से किसी को ल्यूकेमिया था, पहले से किसी को ब्लड कैंसर था, तो आपको हो सकता है, ये प्रमुख काज है, प्रमुख कारण है। फिर दूसरा है धूम्रपान भी ल्यूकेमिया का कारण है। जो लोग धूम्रपान वगैरह करते हैं, तंबाकू वगैरह खाते हैं, तो उनको भी ल्यूकेमिया होने की संभावनाएं हो जाती हैं। फिर अगला है आनुवांशिक विकार, जैसे डाउन सिंड्रोम, एनीमिया, रक्त विकार। तो आनुवांशिक विकार में डाउन सिंड्रोम बताया गया है, एनीमिया बताया गया है, रक्त विकार बताया गया है। यदि इनमें से कोई बीमारी है, डाउन सिंड्रोम में गुणसूत्रीय विकार के कारण ये बीमारी उत्पन्न हो जाती है। हमारे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। ऐसे ही एनीमिया है तो इसमें रक्त बहता ही रहता है, तो इस पर भी वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। या रक्त विकार है, इनमें से अगर कोई भी बीमारी है तो आपको ब्लड कैंसर होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। फिर अगला पॉइंट है विकिरण के उच्च स्तर के संपर्क में रहने से। अगर विकिरण के उच्च स्तर के संपर्क में रह रहे हैं, नेटवर्क के संपर्क में रह रहे हैं, तब भी आपको ब्लड कैंसर या ल्यूकेमिया होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। फिर अगला है बेंजीन जैसे रसायनों के संपर्क में रहने से। अगर बेंजीन रसायन के संपर्क में आप रह रहे हैं अधिकतर, तो भी आपको ब्लड कैंसर होने की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। आइए जानते हैं कि ब्लड कैंसर कैसे फैलता है। तो ल्यूकेमिया अथवा रुधिर कैंसर अथवा ब्लड कैंसर में अस्थिमज्जा जो हमारी होती है, जो बोन मैरो होती है, इसकी जो सेल्स होती हैं, उन कोशिकाओं के अनियंत्रित रूप के बढ़ने से, यानी बढ़ने के कारण रुधिर में डब्ल्यूबीसी की संख्या में अत्यधिक वृद्धि होती है। और ये डब्ल्यूबीसी सामान्य डब्ल्यूबीसी की तरह से कार्य नहीं करती हैं, क्योंकि इनके डीएनए को क्षति पहुंचाती हैं। भाई क्या हुआ कि जो ल्यूकेमिया हुआ है अथवा रुधिर कैंसर हुआ, इसमें अस्थि मज्जा में कोशिकाओं के अनियंत्रित रूप से बढ़ने के कारण कोशिकाएं क्या होती हैं, अनियंत्रित रूप से बढ़ने लगती हैं, जिससे डब्ल्यूबीसी की संख्या में अत्यधिक वृद्धि हो जाती है, अधिक वृद्धि हो जाती है। और ये जो डब्ल्यूबीसी की संख्या में अधिक वृद्धि हुई, ये सामान्य डब्ल्यूबीसी की तरह से नहीं होती हैं, ये अलग यानी रोगी डब्ल्यूबीसी होती हैं, क्योंकि इनके डीएनए को क्षति पहुंचती है। और ये कोशिकाएं यानी ये cancer कोशिकाएं अस्थि मज्जा में बढ़ती रहती हैं, बढ़ती ही रहती हैं। और ये कोशिकाएं अस्थि मज्जा में रहकर स्वस्थ रक्त कोशिकाओं को सामान्य रूप से बढ़ने और कार्य करने से रोकती हैं। यानी जो ये इन्फेक्टेड डब्ल्यूबीसी थी, ये क्या करती हैं कि अस्थि मज्जा में ही रहती हैं और वहीं पर जो रक्त कोशिकाएं बनती रहती हैं, हम सभी लोग जानते हैं भाई अस्थि मज्जा से नई नई कोशिकाओं का निर्माण होता है, सभी प्रकार की रक्त कोशिकाओं का निर्माण होता है। अब वो जो नई नई अच्छी नई वाली कोशिकाएं बन रही हैं उनको ये बनने नहीं देती हैं, बढ़ने नहीं देती हैं, उनको कार्य नहीं करने देती हैं, कार्य करने से रोकती हैं। इससे होगा क्या, इससे रक्त में या हमारे खून में स्वस्थ कोशिकाओं से अधिक cancer की कोशिकाएं हो जाएंगी। भाई स्वस्थ कोशिकाएं बन नहीं पा रही हैं तो ये जो खराब वाली कोशिकाएं हैं ये अधिक हो जाएंगी, स्वस्थ वाली कम हो जाएंगी। इस तरह से हमारे पूरे शरीर में ये फैल जाती हैं और हमें ब्लड कैंसर हो जाता है। यानी इस तरह से फैलता है, इस तरह से स्प्रेडिंग होती है हमारे शरीर में। और फिर इसके लक्षण जान लेते हैं कि कौन-कौन से लक्षण प्रकट होते हैं अगर हो जाता है तो। पहला है खून का बहना। सबसे पहला लक्षण क्या है, खून का बहना। रक्त के थक्के बनने में प्लेटलेट्स एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। जो प्लेटलेट्स होती हैं कोशिकाएं, ये रक्त का थक्का जमाने का कार्य करती हैं और रुधिर कैंसर से अस्थि मज्जा प्रभावित हो जाती है। अभी मैंने बताया रुधिर कैंसर होगा तो अस्थि मज्जा प्रभावित हो जाएगी, इन्फेक्टेड हो जाएगी, जिससे प्लेटलेट्स उत्पादन प्रभावित होगा। अब वहां से जो अच्छी अच्छी कोशिकाएं बन रही थी वह सभी प्रभावित होंगी तो प्लेटलेट्स भी वहीं से बनती है, ये भी प्रभावित होगा। कुछ लोगों में प्लेटलेट्स के कार्य भी बदल जाते हैं, कुछ लोगों में तो कार्य ही चेंज हो जाते हैं, इसीलिए आसानी से घाव नहीं भरता है और खून बहता ही रहता है। शरीर पर छोटे-छोटे से बैंगनी धब्बे भी पड़ जाते हैं, लाल से बैंगनी से धब्बे भी पड़ जाते हैं। फिर अगला है बार-बार संक्रमण का होना। सफेद रक्त कोशिकाएं शरीर को संक्रमण से बचाती हैं, यानी जो डब्ल्यूबीसी होती हैं ये हमारे शरीर को संक्रमण से बचाती हैं, इन्फेक्शन से बचाती हैं। जब सफेद रक्त कोशिकाएं या डब्ल्यूबीसी ठीक से काम नहीं कर पाती हैं और संख्या में अपर्याप्त होती हैं, चूंकि वहां से बन ही नहीं पा रही हैं सही से, तो संख्या में अपर्याप्त होंगी, तो कोई आसानी से संक्रमण हो जाता है, कोई भी संक्रमण हो जाएगा, किसी भी तरह से हम आसानी से संक्रमित हो जाएंगे। और बुखार, ठंड लगना, संक्रमण के स्थान पर लालिमा, खांसी आदि कोई लक्षण प्रकट हो सकते हैं। फिर अगला है खून की कमी। तो आरबीसी की कमी होने के कारण कोई व्यक्ति खून की कमी का शिकार हो सकता है। कोई का मतलब है जिसको ल्यूकेमिया हो गया है या जिसको ब्लड कैंसर हो गया है, तो आरबीसी भी तो नहीं बन पाएंगी, क्योंकि जो हमारी अस्थिमज्जा है वहीं से सारी कोशिकाएं बन रही हैं, तो ये भी नहीं बन पाएंगी।
कम आरबीसी का मतलब है कि खून में हीमोग्लोबिन की कमी, जिससे सांस लेने में दिक्कत होगी। भाई हीमोग्लोबिन कम हो जाएगा, आरबीसी कम हुई है तो, और आरबीसी में ही हीमोग्लोबिन पाया जाता है, तो क्या होगा कि सांस लेने में दिक्कत होगी, क्योंकि हीमोग्लोबिन ऑक्सीजन का परिवहन करता है। फिर अगला पॉइंट है हड्डी और जोड़ों में दर्द। तो ल्यूकेमिया की बीमारी में हड्डियों में तेज दर्द होता है, जोड़ों में दर्द होता है, सूजन की समस्या भी देखने को मिल सकती है। इन लक्षणों को नजरअंदाज करने से गलती बिल्कुल नहीं करनी चाहिए, यानी इन लक्षणों को नजरअंदाज नहीं करना चाहिए, बल्कि डॉक्टर को तुरंत दिखाना चाहिए। फिर नेक्स्ट पॉइंट है लगातार बुखार आना और रोगी अति दुर्बल हो जाता है। लगातार बुखार आता रहता है, रोगी दुर्बल हो जाता है, थका थका सा रहता है और रोगी की जो त्वचा होती है वो पीली पड़ जाती है। फिर जानेंगे कि ल्यूकेमिया cancer के प्रकार कौन-कौन से होते हैं, यानी ब्लड कैंसर के कौन-कौन से प्रकार हैं, कौन-कौन से टाइप्स हैं। तो पहला है एक्यूट ल्यूकेमिया, जब रक्त और बोन मैरो के सेल्स तेजी से बढ़ते हैं और बढ़कर इकट्ठा होने लगते हैं तो उसी स्थिति को एक्यूट ल्यूकेमिया कहते हैं। यह कोशिकाएं बहुत तेजी से बोन मैरो में जमा होने लगती हैं। फिर दूसरा है क्रोनिक ल्यूकेमिया। तो शरीर के बाकी सेल्स के अलावा जब शरीर में कुछ अविकसित सेल्स के बनने की प्रक्रिया होती है तो उसे ही क्रोनिक ल्यूकेमिया कहा जाता है। फिर नेक्स्ट है lymphocytic leukemia. यह वह स्थिति होती है जब बोन मैरो के सेल्स व्हाइट ब्लड सेल्स में बदलना शुरू हो जाते हैं, यानी बोन मैरो में जो सेल्स बन रहे थे वे सभी व्हाइट ब्लड सेल्स में बदल रहे हैं, डब्ल्यूबीसी में बदल रहे हैं, तो क्या होगा कि lymphocytic leukemia हो जाती है। फिर नेक्स्ट है माइलोजेनस ल्यूकेमिया। तो बोन मैरो सेल्स द्वारा रेड ब्लड सेल्स और व्हाइट ब्लड सेल्स के अलावा जब प्लेटलेट्स का निर्माण होता है तो उसे माइलोजेनस ल्यूकेमिया कहा जाता है। तो कुल मिलाकर के चार प्रकार के ल्यूकेमिया cancer पाए जाते हैं, acute leukemia, chronic leukemia, lymphocytic leukemia और माइलोजेनस ल्यूकेमिया। ये चार प्रकार के ब्लड कैंसर होते हैं। आइए जानते हैं कि ब्लड कैंसर का उपचार क्या होता है। तो ल्यूकेमिया का उपचार व्यक्ति की आयु, उसके स्वास्थ्य और व्यक्ति ल्यूकेमिया से किस प्रकार से पीड़ित है, इस बात पर निर्भर करता है। ल्यूकेमिया के लिए सबसे अच्छे उपचार कुछ हम आपको बता रहे हैं। जैसे पहला है कीमोथेरेपी। तो ल्यूकेमिया के प्रकार के आधार पर विभिन्न कीमोथेरेपी उपचार किए जाते हैं। बच्चों में तीव्र लिम्फोब्लास्टिक ल्यूकेमिया का 90% और तीव्र myeloid leukemia का 70% अकेले थेरेपी से ही ठीक हो जाता है। फिर दूसरा है लक्षित चिकित्सा। लक्षित चिकित्सा में डॉक्टर cancer कोशिकाओं को लक्षित करने के लिए दवाओं का उपयोग करते हैं, उनको ठीक करने के लिए दवाओं का उपयोग करते हैं, दवाओं का यूज करते हैं। फिर नेक्स्ट है इंटरफेरॉन चिकित्सा। अगर आप लोग इंटरफेरॉन पर वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में वीडियो अपलोडेड है, आप लोग जाकर के देख सकते हैं। इंटरफेरॉन एक तरीके की प्रोटीन होती है जो प्रतिरक्षा तंत्र की कोशिकाओं के द्वारा बनाई जाती है और स्रावित की जाती है। इंटरफेरॉन शरीर पर आक्रमण करने वाले वायरस, बैक्टीरिया, cancer और अन्य बाहरी पदार्थों के लिए प्रतिरक्षा तंत्र की क्रिया को नियंत्रित करते हैं, कंट्रोल करते हैं। फिर अगला है विकिरण उपचार। वयस्कों और तीन वर्ष से अधिक उम्र के कुछ बच्चों के लिए इस तरह का उपचार दिया जाता है। जिन्हें तीव्र lymphocytic leukemia होती है उन्हें विकिरण चिकित्सा के द्वारा उपचारित किया जाता है। फिर अगला है स्टेम सेल का प्रत्यारोपण। तो इस प्रक्रिया में कीमोथेरेपी, विकिरण चिकित्सा या दोनों के द्वारा मौजूद अस्थि मज्जा को नष्ट कर दिया जाता है। यानी जो अस्थि मज्जा इन्फेक्टेड हो चुकी है, जो संक्रमित हो चुकी है, उसको नष्ट कर दिया जाता है, खत्म कर दिया जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि अस्थि मज्जा में गैर cancer कोशिकाओं को उत्पन्न करने के लिए नई स्टेम कोशिकाओं का संचार किया जा सके। उनको नष्ट करेंगे तभी तो उसमें नई स्टेम कोशिकाएं इकट्ठा करेंगे, नई स्टेम कोशिकाएं बनाएंगे, डालेंगे। तो स्टेम सेल्स प्रत्यारोपण अधिक घात ल्यूकेमिया वाले लोगों तथा उन लोगों के लिए उपचार का एक प्रभावी विकल्प है जिनके लिए ल्यूकेमिया कीमोथेरेपी के बावजूद जल्दी ठीक नहीं हो पाते हैं। यानी ये उन लोगों के लिए स्टेम सेल का प्रत्यारोपण किया जाता है जो कीमोथेरेपी से भी ठीक नहीं हो पाते हैं, अधिक जटिल हो जाता है उनका रुधिर कैंसर, तब उनका स्टेम सेल प्रत्यारोपण किया जाता है। यानी स्टेम सेल ही चेंज कर दिया जाता है ताकि नई नई कोशिकाएं विकसित की जा सकें और जहां से खराब कोशिकाएं बन रही हैं उसको खत्म किया जा सके। तो इस प्रकार से पांच प्रकार के मैंने उपचार बताए हैं: कीमोथेरेपी, लक्षित चिकित्सा, इंटरफेरॉन चिकित्सा, विकिरण उपचार और स्टेम सेल का प्रत्यारोपण करके ब्लड कैंसर को ठीक किया जा सकता है समय रहते ही। आशा है आप सभी लोगों को ब्लड कैंसर अथवा ल्यूकेमिया अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।